नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Star Study Centre पर। UP polytechnic प्रवेश परीक्षा 2023 से संबंधित एक नया अपडेट वेबसाइट पर देखने को मिला है। तो चलते हैं उत्तर प्रदेश polytechnic के ऑफिशियल वेबसाइट पर। आपको गूगल या क्रोम में आ जाना है और टाइप करना है J double E C U P और इसको क्या कर लेना है, सर्च कर देना है। हमने टाइप कर लिया है jeecup. स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आ रहे हैं, आपको सबसे यहाँ पर पहले दिखाई देगा jeecup एग्जामिनेशन एडमिनिस्ट्रेशन। यहाँ पर देखिए jeecup dot admissions dot N I C dot in यही वेबसाइट है। इस पर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो हमने क्या कर दिया है, इस वेबसाइट पर कर दिया है क्लिक। आप सभी के सामने संयुक्त प्रवेश परीक्षा polytechnic उत्तर प्रदेश की यह ऑफिशियल वेबसाइट खुल करके आ चुकी है। स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे जब आएंगे तो न्यूज़ एंड इवेंट्स के कॉर्नर में आपको दिख रहा है इंफॉर्मेशन ब्रोकर 2023 और इसी पर क्या कर देना है, आपको क्लिक कर देना है। हमने इंफॉर्मेशन ब्रोकर 2023 पर क्लिक किया। उसके बाद देखिए आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल करके सामने आएगा। देखिए टाइटल में इंफॉर्मेशन ब्रोकर 2023 का दे रखा है इन्होंने और व्यू आब्लिक डाउनलोड का ऑप्शन है, एक्सेसिबल वर्जन है, इसी पर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो चलिए हम इस पर कर देते हैं क्लिक। हमने कर दिया है इस पर क्लिक और जो पूरा पीडीएफ है वो खुल करके हमारे सामने आ चुका है। यहाँ देखिए उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रवेश परीक्षा polytechnic 2023 की विवरण पुस्तिका जिसको आप लोग कहते हैं वो खुल करके सामने आ गई है। देखिए उत्तर प्रदेश संयुक्त परीक्षा 2022 हेतु आवेदन। अब देखिए यहाँ पर मानवीय त्रुटि कहिए या फिर कंप्यूटर की गलती कहिए, इन्होंने 2022 लिख दिया है, लेकिन भ्रमित नहीं होना है, ये 2023 के लिए है। तो आवेदन परिषद की वेबसाइट jeecup dot admissions dot N I C dot in पर ऑनलाइन किया जाएगा। यहाँ पर देखिए परीक्षा कार्यक्रम दिया गया है, पाठ्यक्रम ग्रुप, परीक्षा दिवस एवं तिथि और परीक्षा समय आपको देखने को मिल रहा है। देखिए ग्रुप ए से लेकर के ग्रुप के वन और के एट तक का आपका जो एंट्रेंस एग्जाम है वो 1 जून 2023 से लेकर के 6 जून 2023 तक होना है। अब कई छात्र पूछेंगे कि सर हम ग्रुप ए से हैं तो हमारा पेपर का नहीं दिया है। तो देखो बाबू, जब आपका एडमिट कार्ड जारी होगा, एसी जारी होगा, तो उसी में आपका मेंशन किया रहेगा। फाइनल डेट देखिए 1/6/2023 से 6/6/2023 तक। अब इसमें देखिए परिवर्तन भी हो सकता है, लेकिन फिलहाल अभी परिवर्तन नहीं है और यही आपका एंट्रेंस एग्जाम का डेट है। देखिए ग्रुप एल के बारे में देख लीजिए तो केवल साक्षात्कार के आधार पे आपका केवल इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के आधार पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा ग्रुप एल के लिए। बाकी ग्रुप ए से लेकर के ग्रुप के एट तक आपका एंट्रेंस एग्जाम होना है। अब चलिए बात कर लेते हैं कि आपका फीस कितना लगेगा application form का। तो अगर आप अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति से आते हैं, बिलोंग करते हैं, तो आपको दो सौ रुपये तथा अगर आप सामान्य एवं अन्य पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थी हैं तो आपको तीन सौ रुपये।
देना होगा। अब ये बात अलग है कि आप साइबर कैफे सीसी से जब अपना फॉर्म अप्लाई कराएंगे तो वहां पे वो लोग चार्ज लेते हैं अप्लाई करने का, तो वो आपको एक्स्ट्रा देना पड़ता है। इसके बाद देखिए दूसरा पॉइंट, वर्ष 2023 में अर्हकारी परीक्षा। अब देखिए अर्हकारी परीक्षा क्या है। मान लीजिए कि आप ग्रुप ए से फॉर्म भर रहे हैं, diploma in इंजीनियरिंग करना चाहते हैं ग्रुप ए से, तो इसके लिए जो अर्हकारी परीक्षा है वो क्लास टेंथ पास्ड है, या फिर अगर आप अपीयरिंग में हैं और आपका रिजल्ट अप्रैल मई तक आ जाएगा तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन जो एलिजिबिलिटी है वो क्लास टेंथ पास होना चाहिए। जब आपका एडमिशन होगा उस टाइम आपका रिजल्ट आपके हाथ में होना चाहिए। अभी आप भले अपीयरिंग में दिखा करके भर जाएंगे, भर दे देंगे, भर, भर देंगे फॉर्म, लेकिन जब एडमिशन होना रहेगा तब आपका रिजल्ट आपके हाथ में होना चाहिए। इसी तरह से अगर आप ग्रुप ई वन और ई टू के कैंडिडेट हैं तो इसके लिए जो अर्हकारी परीक्षा है वो क्लास ट्वेल्थ उत्तीर्ण है, आपका रिजल्ट आपके हाथ में होना चाहिए, तभी आपका दाखिला होगा। तीसरे पॉइंट में देखिए कह रहे हैं संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद उत्तर प्रदेश द्वारा आयोजित उत्तर प्रदेश संयुक्त प्रवेश परीक्षा polytechnic 2023 में सम्मिलित होने से अभ्यर्थी उन सभी नियमों एवं प्रतिबंधों से आबद्ध होंगे जो विभिन्न स्थानों पर दिए गए हैं। अगर आप 2023 में एंट्रेंस देने जा रहे हैं तो आप पे परिषद द्वारा लागू नियम लागू होगा। ठीक है, परिषद ने जो जो नियम दिए हैं उसको आपको पालन करना होगा, मानना होगा। तो ये विवरण पुस्तिका बहुत लंबी चौड़ी है, आपको डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल मिल जाएगा लिंक, उसको जा करके ज्वाइन कर लीजिए। कई सारे छात्र कहते हैं कि लिंक से नहीं ओपन हो रहा है सर, तो आपको क्या करना है, Star Study Centre Telegram पर सर्च कर लेना है और ये जो चैनल का लोगो है वही लोगो आपको Telegram पर दिखेगा, तो आपको ज्वाइन कर लेना है। अब ये आठवां पॉइंट देख लीजिए, प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ से संबद्ध एफिलिएटेड जितने भी राजकीय अनुदानित निजी क्षेत्र की संस्थाएं हैं उनमें चल रहे पाठ्यक्रमों का विवरण, कोड, पाठ्यक्रम ग्रुप, प्रवेश क्षमता, परिषद की वेबसाइट, देखिए दो वेबसाइट दिया गया है, jeecup dot admissions dot N I C dot in और ध्यान से सुनिएगा W W W dot J E C U P dot O R G पर उपलब्ध है। वास्तविक प्रवेश क्षमता तथा संस्थाओं में चल रहे पाठ्यक्रमों का विवरण शासन द्वारा निर्गत शासनादेश, प्राविधिक शिक्षा परिषद द्वारा निर्गत आदेशों के अनुसार होगा। ठीक है, जैसा ही आदेश जैसा प्राविधिक शिक्षा परिषद करता है, शासनादेश जो भी आता है उसी के अकॉर्डिंग आपका जो भी सीट वगैरह है वो बढ़ाया घटाया जा सकता है। ठीक है, और जो भी जानकारी होगी वो परिषद की वेबसाइट के माध्यम से निर्गत की जाएगी। अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि प्रवेश परीक्षा संबंधी विभिन्न सूचनाओं निर्देशों हेतु परिषद की वेबसाइट नियमित रूप से आप देखते रहें, साथ ही इस चैनल से भी जुड़े रहें ताकि समय-समय पर आपको अपडेट मिल जाए। दसवां पॉइंट देखिए महत्वपूर्ण है, मैं आपको बताऊं, संयुक्त प्रवेश परीक्षा के आधार पर चयनित एवं काउंसलिंग द्वारा सीट आवंटन होने के पश्चात संस्था में प्रवेश हेतु एडमिशन लेने के लिए प्राविधिक शिक्षा परिषद ए आई सी टी ई द्वारा निर्धारित शैक्षिक अर्हता पूर्ण करना आवश्यक होगा। वही मैंने कहा, अगर आप ग्रुप ए से हैं, diploma in engineering करना चाहते हैं, या ग्रुप ई वन और ई टू से आपने एंट्रेंस दिया है और आप फार्मेसी करना चाहते हैं, डी फार्मा करना चाहते हैं, diploma in pharmacy करना चाहते हैं, तो जो निर्धारित योग्यता है फार्मेसी के लिए क्लास ट्वेल्थ उत्तीर्ण और diploma in engineering के लिए क्लास टेंथ उत्तीर्ण आपके हाथ में रिजल्ट होना चाहिए। अब देखिए सारी कुछ जानकारी दी गई है, प्रस्तावना, पाठ्यक्रम देख लीजिए, प्रवेश वरीयता देख लीजिए, प्रवेश हेतु पाठ्यक्रम का नाम यहाँ पर देखिए सब दिया गया है जानकारी आपको। अब इसमें ई का देख लीजिए, diploma in pharmacy दो वर्षीय प्रोग्राम है, इंटरमीडिएट आप पास होने चाहिए, फिजिक्स और केमिस्ट्री आपका कंपलसरी है, उसके साथ बायो या फिर आपके साथ मैथ होना चाहिए। एंट्रेंस एग्जाम में क्या मैटर है, पूरा वीडियो अपलोड किया गया है, सब कुछ हमने बताया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां पर देख सकते हैं जाकर के। उसके बाद सारी जानकारी जो है हम आपको अपने Telegram चैनल पर प्रोवाइड करा देंगे। ये सारी की सारी जो विवरण पुस्तिका है ये आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी, वहां से आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। इसमें सारी सूचनाएं हैं, आपकी एज कितनी होनी चाहिए, फीस कितना लगेगा, है ना, जो भी आप सूचना चाहते हैं वो सब कुछ आपको दिया जाएगा। एक बार देखिए फिर यहाँ पर पाठ्यक्रम ग्रुप परीक्षा दिवस एवं तिथि को मेंशन किया गया है, जो कि 1 जून 2023 से 6 जून 2023 तक है, है ना। अब देखिए जो छात्र 2023 के लिए ग्रुप ई वन से तैयारी कर रहे हैं polytechnic की, फार्मेसी की, उनके लिए प्रहार बैच बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाला है, बिल्कुल प्रहार करेंगे। इसका फीस एक सौ निन्यानवे रुपये है। जो भी छात्र जुड़ना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप लिंक पर क्लिक करेंगे और वहां से लिख के क्या भेजना है, join group E one biology, और आपको इस बैच में बायोलॉजी की ज़बरदस्त तैयारी करवाई जाएगी भैया, क्योंकि सिलेक्टेड हैं और सिलेक्टेड सिलेक्शन आपको देंगे। तो देखिए बायोलॉजी का ज़्यादा वेटेज रहता है, इसीलिए बायोलॉजी अगर आपकी ज़बरदस्त है तो आप अच्छा करने का क्षमता अपने अंदर डेवलप कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें अति महत्वपूर्ण निर्देश, प्रवेश पत्र आदि दिए गए हैं, प्रवेश परीक्षा केंद्र है, सारी जानकारी। अब देखिए एक डाउट और क्लियर यहाँ पर हो जाए कि ऑनलाइन परीक्षा, सभी लोग पूछते हैं कि सर हमारा एग्जाम ऑनलाइन होगा या फिर ऑफलाइन होगा। तो देखिए साफ साफ इन्होंने मेंशन किया है यहाँ इस लाइन में, A B C D E F G H I एवं के की परीक्षा ऑनलाइन कंप्यूटर के माध्यम से संपादित कराई जाएगी। ध्यान से सुनिएगा, C B T computer based test, ठीक है, कंप्यूटर आधारित परीक्षा होगी आपकी, जिसमें अभ्यर्थी को प्रश्न पत्र के सभी प्रश्न हिंदी व अंग्रेजी भाषा में क्रमिक रूप से प्रदर्शित होंगे। क्रमिक रूप का मतलब एक फिर दो फिर तीन, इस तरह से हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको मिलेगा। वहां आपको क्या करना है, अभ्यर्थी स्क्रीन पर प्रदर्शित प्रश्नों का सही विकल्प चुनेंगे।
ऐसे प्रश्न जिन्हें बाद में पुनः हल करना हो उन्हें चिन्हित करने की सुविधा भी उपलब्ध रहेगी, जैसे मार्क फॉर रिव्यू का ऑप्शन है। और परीक्षा के 10 दिन पूर्व ही मॉक टेस्ट की सुविधा भी आपको पोर्टल पर अवेलेबल करा दी जाएगी। साथ ही जो छात्र हमारे बैच ज्वाइन करेंगे उनको 10 दिन पूर्व क्या हर हफ्ते उनका मॉक टेस्ट होता रहेगा हमारे एप्लीकेशन पर, है ना। समय देख लीजिए, परीक्षार्थी को परीक्ष-, प्रवेश परीक्षा आरंभ होने के 2 घंटे पूर्व परीक्षा केंद्र पर पहुंच जाना होगा। ये सब बात की बात है। अभी सिर्फ और सिर्फ आप तैयारी करें। जो छात्र बैच ज्वाइन करना चाहते हैं वो बैच ज्वाइन करें। आगे जो भी इंफॉर्मेशन होगा वो आपको प्रोवाइड किया जाता रहेगा। आइए थोड़ा सा रिवर्स होकर के आपको बताते हैं कि आपका फॉर्म कहां पर आएगा। तो देखिए, कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड ये जो है यहीं पे आपको लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा और यहीं से आप क्या कर पाएंगे, फॉर्म अपना फिल कर पाएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इंफॉर्मेशन के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।